जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा पाँच Jcert Hindi पाठ्यपुस्तक भाषांजलि में पाठ सात चिट्ठी इस कविता को पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज के तकरीबन 20 से 30 वर्ष पहले जनसंचार के माध्यमों में लोग अपने मन के विचारों, अपने सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के लिए चिट्ठी का प्रयोग किया करते थे। ठीक है, वे अपने सुख दुख की बातें, अपने घर का हाल समाचार, इन सभी चीज़ों को पत्र में लिखकर अपने सगे संबंधियों के पास भेजा करते थे। तो इसी में उन सारी चीज़ों को बताया गया है कि किस प्रकार से चिट्ठी हमारे घर का अखबार हुआ करती थी, जिसमें हमारे घर में हमारे घर की सुख दुख की बातें लिखी जाती थी। परंतु आज के समय में इंटरनेट और एसएमएस, व्हाट्सएप, फेसबुक, इन सभी चीज़ों के आने से चिट्ठी का महत्व व्यक्तिगत तौर पर कम हो गया है। अब लोग व्यक्तिगत चिट्ठी ना के बराबर लिखते हैं। जो यहाँ पे कार्यालयों में चिट्ठी लिखी जाती है, अभी वे सभी चिट्ठी ही यहाँ पे चल रही है। तो बच्चों, इस कविता में हमें बताया गया है कि चिट्ठी किस प्रकार हमारी धरोहर है और हमें उसके महत्व को समझना चाहिए। तो कविता इस प्रकार से शुरू होती है, चिट्ठी में है मन का प्यार, चिट्ठी में है घर का अखबार। चिट्ठी में घर का अखबार है, अर्थात चिट्ठी में हमारे घर की सुख दुख की बातें लिखी जाती थी। किसी घर में किसी का जन्मदिन है, किसी की शादी हो रही है, या फिर किसी दुख है, माँ की तबीयत खराब है, पिताजी की तबीयत खराब है, या फिर पैसे की आवश्यकता है, इन सभी बातों को चिट्ठी में लिखा जाता था। इसीलिए चिट्ठी को घर का अखबार भी कहा जा रहा है। इसमें सुख दुख की है बातें, प्यार भरी इसमें सौगातें, कितने दिन कितने ही रातें तय कर आई मीलों पार, चिट्ठी में है मन का प्यार, चिट्ठी में है घर का अखबार। यानी चिट्ठी कितने मीलों दूर से सफ़र तय करते हुए हमारे पास पहुंचती है। इसीलिए कहा गया है कितने दिन कितनी ही रातें तय कर आई मीलों पार। यह आई मम्मी की चिट्ठी, लिखा उन्होंने प्यारी किट्टी, मेहनत से तुम पढ़ना बेटी, पढ़ लिख कर होगी होशियार, चिट्ठी में है मन का प्यार, चिट्ठी में है घर का अखबार। यहाँ पे एक माँ अपनी बेटी जिसका नाम किट्टी है उसे चिट्ठी लिख रही है कि तुम मेहनत से पढ़ना, पढ़ लिख कर तुम होशियार बनना।
पापा पोस्ट कार्ड लिखते हैं, घने घने अक्षर दिखते हैं, जब आता है बड़ा लिफाफा समझो चाचा का उपहार, चिट्ठी में है घर का, चिट्ठी में है मन का प्यार, चिट्ठी में है घर का अखबार। ठीक है, जब बड़ा सा यहाँ पे लिफाफा आता था तब वे समझते थे कि चाचा जी कोई उपहार भेजे हैं और यहाँ पे ये सारी चीज़ें लिखा हुआ है। छोटा सा कागज बिन पेड़ करता दुनिया भर की सैर, नए नए संदेश सुनाकर जोड़ रहा है दिलों के तार, चिट्ठी में है मन का प्यार, चिट्ठी में है घर का अखबार। छोटा सा कागज़, ठीक है, बिना पैर के दुनिया भर की सैर करता है। ठीक है, आप चिट्ठी लिखते हो अपने सगे संबंधियों को तो वह डाकिया के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाया जाता है, तो बिना पैर के यह एक जगह से दूसरे जगह सफ़र कर रहा है। ठीक है, तो यह था कविता चिट्ठी। इसका प्रश्न उत्तर की वीडियो ऑलरेडी यहाँ पे bharatvarsh classes पर अपलोड है। और बच्चा इस कविता को आप एक से दो बार ज़रूर पढ़िए और चिट्ठी के महत्व को समझिए। हो सके तो अपने सहपाठियों को, अपने माता-पिता को चिट्ठी लिखा कीजिए, गलत ही सही लेकिन लिखिए ज़रूर। ठीक है, प्यारे मम्मी पापा, मैं कुशल पूर्वक हूँ, आप भी कुशल पूर्वक होंगे, मेरी पढ़ाई अच्छी चल रही है। ठीक है, छोटे भाई बहन होंगे तो छोटे भाई बहन को मेरा प्यार कहना। इसी के साथ मैं पत्र लिखना समाप्त कर रहा हूँ या कर रही हूँ। आपका प्यारा बेटा या बेटी, इसका नाम लिख देना है। ये चीज़ कोशिश करिए बच्चा चिट्ठी लिखने का, आपको बड़ा मज़ा आएगा। तो धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।